ओम नमः शिवाय दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हो कि manas Smarth और Dr Biswaroop Roy Choudhury के बीच में इस टॉपिक को लेकर के डिस्कशन चल रही है कि क्या GRAD थैरेपी CKD patient को ठीक करती है या नहीं। आज हम इस आर्ग्यूमेंट में नहीं जाएंगे। आज की वीडियो में मैं हर एक CKD पेशेंट के लिए इतनी महत्वपूर्ण जानकारी देने वाला हूं जिससे ना केवल वे अपनी जान बचा सकते हैं बल्कि अपने लाखों रुपए बर्बाद होने से भी बचा सकते हैं। आज की वीडियो में मैं अपना वो एक्सपीरियंस शेयर करने वाला हूं जो चाहे किसी भी स्टेज का CKD पेशेंट क्यों ना हो, स्टेज 1, 2, 3, 4, 5 या फिर कोई डॉक्टर या हेल्थ एक्सपर्ट ही क्यों ना हो, हर प्रकार के थेरेपिस्ट हर प्रकार के इंसान के लिए काम आने वाला है। और आज की वीडियो में बताई गई बातें लाखों करोड़ों रुपयों से भी ज़्यादा कीमती रहने वाली हैं। तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, ये वीडियो आप सबके बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। तो चलिए मैं इस वीडियो के एक एक टॉपिक के ऊपर डिस्कशन शुरू करता हूँ। सबसे पहले नंबर पर हम इस बारे में बात करेंगे कि मेरे पास जब भी CKD पेशेंट कॉल करते हैं, पहला सवाल यही पूछते हैं कि क्या CKD बिल्कुल ठीक हो सकती है। देखिए, उनका सवाल अपनी जगह पर बिल्कुल ठीक है, लेकिन वो मैं जानता हूँ वे ये जानना चाहते हैं कि उनकी बीमारी ठीक होगी या नहीं, लेकिन उनको ये, ये अपनी बीमारी के बारे में ज़्यादा नॉलेज है नहीं। उनको ये नहीं पता कि उनको किस प्रकार की और कितनी क्रिटिकल बीमारी हो रखी है। कई कॉल तो मेरे पास ऐसी आती हैं जिनको जो कि बिल्कुल क्लूलेस होते हैं, क्रेटिनिन 4-5 हो रखा है लेकिन बीमारी के बारे में कोई क्लू नहीं कि उनको हो क्या रखा है। तो सबसे पहले नंबर पे तो पेशेंट को अपनी बीमारी को लेकर के थोड़ी अवेयरनेस लानी चाहिए, थोड़ी नॉलेज गेन करनी चाहिए। CKD के बारे में डिटेल में जानने के लिए हमारा CKD AWARENESS PROGRAMME का पूरा का पूरा वीडियो है, सारा प्रोग्राम फ्री है CKD AWARENESS PROGRAMME के बारे में कि CKD बीमारी क्या है, इसमें किस प्रकार की दिक्कतें आती है, कौन सी स्टेजेस होती हैं। उस प्रोग्राम को देख करके पेशेंट एक अपना लेवल बना सकता है कि मेरे को इस प्रकार की बीमारी है और मेरे को इसको हैंडल करने के लिए इस प्रकार का ट्रीटमेंट अप्रोच अपनाना चाहिए। तो उस CKD REVERSE PROGRAMME को, CKD AWARENESS PROGRAMME को ज़रूर देखिएगा, उनका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। अब अगले नंबर पर बात आती है कि अगर पेशेंट जब ये समझ जाएगा कि उसको किस, किस प्रकार की बीमारी हो रखी है, कितनी खरा-, खतरनाक बीमारी हो रखी है, तो फिर CKD के इसको रिवर्स करने के लिए, अपने आप को हेल्दी रखने के लिए पेशेंट को क्या सवाल पूछने चाहिए। सबसे पहले नंबर पे तो पेशेंट को अपने दिमाग में ये सो पूछना चाहिए कि अगर मेरे को पता चल चुका है कि मेरे को CKD है, मेरी किडनी ख़राब होने लग रही है या फिर मेरी किडनी 30% 40% ख़राब हो रखी है, तो माइंड में पहला सवाल ये आना चाहिए कि मैं ऐसा क्या करूं कि जितनी मेरी किडनी ख़राब हो गई है इससे ज़्यादा किडनी ख़राब ना हो। यानी कि अगर मेरी CKD स्टेज 1 पर है, 2 पर है, 3 पर है, किसी भी स्टेज में हो, इसी स्टेज पर रुक जाए, इससे ज़्यादा मतलब मेरी CKD बढ़े ना। क्योंकि आप ठीक होने की बात तो तब करोगे जब आप इसको बढ़ने से रोक पाओगे। अगर मान लीजिए आप इस चक्कर में लगे हुए हो कि ठीक हो जाए, ठीक हो जाए, और वही बीमारी अंदर ही अंदर बढ़ती जाने लग रही है, तो आप इतना टाइम ही नहीं इकट्ठा कर पाओगे कि आप इसको ठीक करने के ऊपर वर्क कर सको। तो पहला और तुरंत इमीडिएटली माइंड में ये सवाल आना चाहिए जैसे ही आपको पता चले कि मेरे को ये बीमारी है, या फिर आपको मान लो थोड़ा लेट भी पता चला है, तो हर स्टेज में आपके माइंड में पहला ये सवाल होना चाहिए कि मैं इसको और ज़्यादा बढ़ने से कैसे रोकूं।
जब आपके माइंड में ये सवाल आया है तो सवाल के साथ में आप आंसर ढूंढना चालू करोगे। तो जैसे मैंने CKD REVERSE PROGRAMME में कई चीज़ें बता रखी है, आप उनको अपनाओगे तो फिर आप इस बीमारी को और बढ़ने से रोक पाओगे। जैसे कि low protein high fibre diet, अपने पोटेशियम लेवल को, फास्फोरस लेवल को चेक करके, सीरम बाइकार्बोनेट लेवल को चेक करके उसको लेवल में रख करके, vitamin D, vitamin B twelve, physical exercise, इन सभी चीज़ों को करके आप उसको बढ़ने से रोक पाओगे, उसकी स्पीड को कम कर दोगे। अब दूसरा सवाल आपके माइंड में ये होना चाहिए कि चलिए मैंने इसको बढ़ने से तो रोक दिया, लेकिन मेरे को पता है कि अगर ये लगातार बढ़ती जाएगी तो आखिर में या तो मेरे को डायलिसिस पे जाना पड़ेगा या मेरे को ट्रांसप्लांट पे जाना पड़ेगा। तो अब दूसरा सवाल आपके माइंड में ये आना चाहिए कि मैं लंबे समय तक कब तक अपनी बीमारी को कंट्रोल करके रख सकता हूँ और लंबे समय तक डायलिसिस से बच सकता हूँ। यानी कि मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा। मान लीजिए आप स्टेज थ्री के अंदर में आए हो, स्टेज थ्री है और आपका क्रिएटिनिन फोर के करीब है। अब आपको ये सोचना है कि मैं इस फोर को कम लेकर के आता जाऊं, लेकिन इस फोर को सेवन तक ना पहुंचने दूं, क्योंकि वहाँ पर जाने के बाद मेरे को इमरजेंसी दिक्कतें आने लगेगी, मैं डायलिसिस के करीब चला जाऊंगा। तो हर केस में मैं आपको ये सोचना है कि मैं लंबे समय तक अपनी बीमारी को कंट्रोल करके रख लूँ और कैसे लंबे समय तक डायलिसिस से बच सकता हूँ। अब लंबे समय तक डायलिसिस से बचने में CKD का जो पर्टिकुलर डाइट प्लान होता है, कुछ आयुर्वेदिक औषधियाँ होती हैं, जड़ी बूटियाँ होती हैं, नेचुरोपैथी की थेरेपी होती हैं, एक्यूप्रेशर हो गया, प्राणायाम हो गया, योगा हो गया, आसना हो गए, ये चीज़ें लंबे समय तक डायलिसिस से बचने में आपकी सहायता कर सकते हैं। बहुत से पेशेंट ऐसे होते हैं जो बीस बीस साल तक भी डायलिसिस से बच करके रह सकते हैं CKD होते हुए भी। तो इसका मतलब ये है कि अगर ये बीमारी आपको हो गई है तो इसका मतलब ये नहीं कि आपकी ज़िंदगी ख़राब हो गई, आप डायलिसिस से बच करके रह सकते हो, लेकिन हाँ आपको थोड़ा सा अपनी बीमारी को, अपनी लाइफस्टाइल को कंट्रोल करके चलना पड़ेगा। अब तीसरा सवाल आपके माइंड में ये होना चाहिए कि मैंने, चलो मैंने ये भी पता कर लिया कि मैं बीमारी को बढ़ने से कैसे रोकूं, मैंने ये भी पता कर लिया कि मैं कैसे लंबे समय तक डायलिसिस से बच सकता हूं। तीसरा सवाल आपको ये करना है कि मान ली अब जो मेरी करंट स्टेज है, मैं इस स्टेज से पीछे कैसे जाऊँ। मान लीजिए आप स्टेज फोर में हो तो CKD की स्टेज फोर से मैं स्टेज थ्री में कैसे जाऊँ, थ्री में हो तो टू में कैसे जाऊँ। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि जब आप CKD के प्रीवियस स्टेज में जाओगे तभी आप लंबे समय तक डायलिसिस से बच पाओगे और तभी आप अपनी ठीक करने की प्रक्रिया को शुरू कर पाओगे। मान लो कोई बच्चा, छोटा बच्चा है, पैदा हुआ है, क्या वो पैदा होते ही एकदम से चलने लगेगा? नहीं, पॉसिबल नहीं हो सकता। पहले गुडलिया चलेगा, फिर पैरों के बल चलेगा। ठीक इसी प्रकार अगर आपकी CKD स्टेज फोर है तो एकदम से ठीक नहीं होने वाली, पहले थ्री में जाएगी, टू में जाएगी, वन में जाएगी, फिर ठीक होगी। इसी प्रकार स्टेज फाइव होगी। लेकिन ये बड़ी लंबी प्रक्रिया है, बहुत मेहनत भरी प्रक्रिया है। इसमें ना केवल एक्सपर्ट को बल्कि आपको भी बहुत मेहनत करनी पड़ेगी और इसमें बड़ा टाइम लगने वाला है। तो जब आपको पहले दो सवालों का जवाब मिल गया है तो तीसरा सवाल खुद से ये पूछें कि मेरी स्टेज फाइव है, फोर है, थ्री बी है, टू बी है या जो भी कोई है, इस स्टेज से मैं प्रीवियस स्टेज में कैसे जाऊँ।
इस स्टेज के लिए भी आपको सहायता की आवश्यकता पड़ेगी इस स्टेज में, तो आप थोड़ी हमारी सहायता ले सकते हो। अगर आपको ज़रूरत पड़े तो आप डाइट चार्ट बनवा करके, डाइट प्लान बनवा करके उसको फॉलो करना चालू कर सकते हो। लेकिन अगर आप खुद से भी रिसर्च करोगे तो भी आपको बहुत सारी चीज़ें ऐसी मिलेंगी, बहुत सारे साइंटिफिक प्रूफ ऐसे मिलेंगे जिनसे आपको पता चलेगा कि ये चीज़ें पॉसिबल हैं। आप जिस भी स्टेज में हो उससे पिछली स्टेज में आप जा सकते हो। ये साइंटिफिकली प्रूवन बात है। अब अगले नंबर पर बात करते हैं, मान लीजिए कोई पेशेंट ऐसा है जिसका डायलिसिस शुरू हो गया है, तो डायलिसिस पेशेंट में क्या होगा? डायलिसिस पेशेंट के मन में पहला सवाल ये आना चाहिए कि मेरा जितना भी डायलिसिस चलने लग रहा है, वीकली ट्वाइस हो गया, थ्राइस हो गया, उसको मैं कम कैसे करूं? उसका थ्राइस होने लग रहा है तो ट्वाइस पे कैसे आऊँ, ट्वाइस होने लग रहा है तो वन पे कैसे आऊँ, वन होने लग रहा है तो दस दिन में कैसे आऊँ, ऐसे धीरे धीरे करके अपने डायलिसिस की टाइमिंग को टेपर डाउन कैसे करूँ, पहला सवाल ये होना चाहिए। दूसरा सवाल ये होना चाहिए कि टेपर डाउन अगर मैं करने लग रहा हूँ तो फिर मैं धीरे धीरे करके उसको कंप्लीट बंद कैसे करूँ। कंप्लीट बंद करने के बाद फिर डायलिसिस पेशेंट का जब डायलिसिस बंद हो जाता है तब जा करके उसके मन में वही पहले तीन वाले सवाल जो मैंने बताए थे वे आने चाहिए। तो ये इस प्रकार की थिंकिंग का पैटर्न अगर पेशेंट रख के चलता है तो वो बिल्कुल रियलिटी में जिएगा, कोई उसको बहका नहीं पाएगा, कोई उसको झूठ नहीं बोल पाएगा, कोई उसको मतलब बेवकूफ़ नहीं बना पाएगा। अब बात करते हैं कि भाई अगर मान लीजिए CKD stage one two three four five के पेशेंट हैं तो उन पेशेंट को किस प्रकार का TREATMENT अपनाना चाहिए। देखिए मैं एक बात बताता हूँ, मेरे अकॉर्डिंग तो GRAD थैरेपी काम करती है नहीं, चाहे कोई कुछ भी कहे, और करने भी नहीं वाली, जो आजमाएगा उसको अपने आप ही पता चल जाएगा। टेम्पररी डायलिसिस किसी का बंद हो सकता है, लेकिन मेरे को रिपोर्ट ऐसी है आज तक एक भी देखने को मिली नहीं है कि उसका जीएफआर नॉर्मल रेंज में आ गया हो, क्रिएटिनिन नॉर्मल रेंज में आ गया हो, तो टेम्पररी डायलिसिस बंद हो गया तो अलग बात है, लेकिन वो किसी को ठीक नहीं करने वाली। लेकिन फिर भी मान करके चलते हैं, डॉक्टर बिश्वरूप का कहना ये है कि पचहत्तर परसेंट पेशेंट ठीक हो जाते हैं, ट्वेंटी फाइव परसेंट नहीं होंगे। तो जो भी बंदे चाहे किसी भी स्टेज के पेशेंट क्यों ना हो, अब उनके पास दो रास्ते रहने वाले हैं। पहला रास्ता ये रहने वाला है कि वो इस प्रकार की थैरेपी को अपनाएंगे, इस प्रकार की डाइट को अपनाएंगे। दूसरा रास्ता ये रहने वाला है कि वे नेचुरोपैथी या फिर आयुर्वेदिक TREATMENT को अपनाएंगे, या फिर हो सकता है भाई हमसे भी कोई बंदा TREATMENT ले ले, क्योंकि हम भी दोनों को नेचुरोपैथी आयुर्वेद को कंबाइन करके बहुत अच्छा TREATMENT देते हैं और मैं GRAD थैरेपी को यूज़ नहीं करता हूँ। तो अब पेशेंट के पास ये दो रास्ते रहने वाले हैं। मैं ये बताने वाला हूँ कि अब पेशेंट के अगर मान लीजिए GRAD थैरेपी वाला रास्ता अपनाता है तो उनको किन बातों का ध्यान रखना है। अगर वे इन बातों का ध्यान रखेंगे तो उनके लाखों करोड़ों रुपए बच जाएंगे। सबसे बड़ी बात उनकी जान जाने से बच जाएगी। सबसे पहले नंबर पर हम बात करते हैं सीकेडी के स्टेज वन, टू और थ्री के पेशेंट की। इस प्रकार की कैटेगरी के पेशेंट में प्रोटीन लीकेज होता है, हल्की फुल्की स्वेलिंग आती है, बीपी बढ़ा रहता है और थोड़ा बहुत पेशेंट का क्रिएटिनिन टू थ्री इसके करीब मिलता है। अब इस प्रकार के पेशेंट, मेरी बातों का ध्यान रखिएगा, चाहे आपके मतलब कोई भी दिक्कतें आपको क्यों ना आने लग रही हो, आपको एक बात का ध्यान रखना है। अगर आप GRAD थैरेपी को अपनाने लग रहे हो और GRAD थैरेपी को अपनाने के बाद में आपका वेट बहुत ज़्यादा डाउन होने लग रहा है, आपकी मसल्स बहुत ज़्यादा कमज़ोर होती जाने लग रही हैं, तो आपको इसको तुरंत बंद कर देना है।
क्रिएटिनिन कैसे प्रोड्यूस होता है? हमारी मसल्स के वियर एंड टीयर की वजह से बॉडी में क्रिएटिनिन का प्रोडक्शन होता है। लेकिन अगर हमारी मसल्स ही बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाएं या बहुत शरीर में मसल्स बहुत ज़्यादा कम हो जाएं तो फिर ऑटोमेटिकली क्रिएटिनिन कम हो जाएगा। लेकिन मसल्स के कम होने का, वेट के कम होने का मतलब ये नहीं है कि आपकी CKD रिवर्स कर गई है, आपका जीएफआर बढ़ गया है। इसका मतलब ये है कि आपकी बॉडी में नेचुरली क्रिएटिनिन के प्रोडक्शन की क्षमता कम हो गई है क्योंकि आपकी मसल्स कम हो गई हैं। तो आपको क्या करना है, अगर आपका थोड़ा बहुत आप रो डाइट के ऊपर आते हो, DIP diet भी एक प्रकार की low high fibre low protein diet है, तो ये आपकी CKD प्रोग्रेशन की स्पीड को स्टेज 1 2 3 में बहुत कम कर देगी। लेकिन अगर आपका GRAD थैरेपी की वजह से बहुत ज़्यादा मसल का में वेट कम होने लग रहा है, आपका वेट लगातार डाउन जाते जाने लग रहा है, हीमोग्लोबिन डाउन जाता जाने लग रहा है, आपका जीएफआर बढ़ना नहीं लग रहा, आपका बल्कि जीएफआर कम होने लग रहा है, तो आपको तुरंत ये थेरेपी बंद कर देनी है। इसका रीज़न ये है क्योंकि GRAD थैरेपी कुछ मात्रा में यूरिया, यूरिक एसिड, क्रिएटिनिन को निकालती है, तो आपके माइंड में तो ये रहेगा कि मेरे को फ़ायदा मिलने लग रहा है, लेकिन अंदर ही अंदर आपका शरीर इतना कमज़ोर हो जाएगा कि जब तक आपको रियलाइज़ होगा तब तक आपकी CKD की स्टेज 4-5 पहुंच चुकी होगी। तो अगर आपको इस, मेरी बस इस बात का ध्यान रखिएगा, आप CKD की स्टेज 1 2 3 के पेशेंट हो और अगर आपको ये बेनिफिट मिल रहा है कि आपका जीएफआर बढ़ करके नॉर्मल साइड में आने लग रहा है और आपका क्रिएटिनिन नॉर्मल रेंज में आने लग रहा है, तभी आप इस थेरेपी को लगातार करते रहिएगा। लेकिन अगर आप इस थेरेपी को करने लग रहे हो हमारे मना करने के बावजूद भी, और आपको मेरे द्वारा बताई गई जो जो दिक्कतें मैंने बताई कि वेट डाउन ज़्यादा होने लग रहा है, मसल वेट मसल ख़त्म होने लग रही हैं, आपके शरीर में वीकनेस ज़्यादा आने लग रही है, आपका हीमोग्लोबिन ज़्यादा कम होने लग रहा है, आपके क्रिएटिनिन में, आपके पैरामीटर्स में बढ़ाव देखा जा रहा है, तो तुरंत इसको बंद कर दीजिएगा। अब बात करते हैं CKD के स्टेज 4 और 5 के पेशेंट की। स्टेज 4 और 5 के पेशेंट में क्रिएटिनिन काफ़ी ज़्यादा बढ़ा हुआ होता है। इन पेशेंट के पास भी दो रास्ते हैं कि भैया तो वो प्राकृतिक तरीके से नेचुरोपैथी और आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों की सहायता से अपनी बीमारी को रिवर्स करने का प्रयास करें, या तो वो ज़्यादा अगर मान लो एडवर्टाइजमेंट चलती रहती है तो GRAD थैरेपी को अपना लें। तो भाई जो प्राकृतिक तरीकों को अपनाएगा उसके लिए तो सबसे अच्छी बात है भाई, अगर प्राकृतिक तरीके से वो स्टेबल हो जाते हैं तो। GRAD थैरेपी की तरफ जाते हैं तो मैं उनको बताता हूँ कि उनको किस प्रकार की सावधानियों का ध्यान रखना है। पहले नंबर पे तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि GRAD थैरेपी में अगर आपको इमरजेंसी सिम्टम आए हुए हैं तो वो आपके इमरजेंसी सिम्टम को डिले नहीं कर सकती, आपको डायलिसिस पे ही जाना पड़ेगा। फिर भी अगर आप इस थेरेपी को यूज़ करने लग रहे हो तो आपको पहले जो मैंने CKD स्टेज 1 2 3 पेशेंट के लिए जो बातें बताई है उन बातों का तो आपको भी ध्यान रखना है। अब एक बात का ध्यान रखिएगा, डायलिसिस डिले करना is not equal to dialysis से बचना। आप स्टेज 4-5 के पेशेंट हो, आप सबसे ज़्यादा करीब हो डायलिसिस पे जाने के।
आप इस थेरेपी में बैठ करके अगर आपने अपने डायलिसिस को डिले कर दिया तो इसका मतलब ये है कि आप डायलिसिस से मतलब लंबे समय तक बचे रह गए। मान लीजिए आप छः महीने साल तक भी बचे रहे, साल भर भी बचे रह गए, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आपने अपनी CKD को रिवर्स कर दिया और आपको कभी डायलिसिस पे नहीं जाना पड़ेगा। स्टेज वन टू थ्री के जो पेशेंट है, अगर उनका मसल मास थोड़ा कम हो जाता है, थोड़ा वेट भी कम हो जाता है, तो भी उनको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उनके पास बहुत सारा टाइम है, वे अपनी कंडीशन को इम्प्रूव कर सकते हैं। लेकिन आपके पास इतना टाइम नहीं है कि अगर आपने अपने शरीर के साथ खिलवाड़ करा और आपका शरीर कमज़ोर हो गया तो आपका, मेरी बात का ध्यान रखिएगा, आपके पास उसको ताकतवर बनाने का टाइम नहीं है। आप एकदम से इमरजेंसी में आईसीयू में एडमिट हो सकते हो। तो जो स्टेज फोर और फाइव के पेशेंट हैं उनको खास करके इस बात का ध्यान रखना है कि अगर मान लीजिए आप GRAD थैरेपी को अपनाने लग रहे हो और उसके बाद आपकी हाइट के अकॉर्डिंग आपका जितना वेट होना चाहिए, अगर उससे ज़्यादा आपका वेट डाउन जाने लग रहा है, आपकी मसल्स ज़्यादा कमज़ोर होने लग रही हैं, आपको सांस लेने में दिक्कतें आने लग रही हैं, आपको उल्टियाँ फील होने लग रही है, बीपी ज़्यादा बढ़ा हुआ रहने लग गया है, आपके शरीर में कमज़ोरी ज़्यादा रहने लग गई है, तो समझ जाइए कि ये थेरेपी आपको बहुत ज़्यादा नुकसान करने लग रही है। तुरंत इसको बंद करके अच्छी डाइट के ऊपर आ जाइएगा और अपने आप की अपनी हेल्थ को इम्प्रूव करने का प्रयास कीजिएगा, क्योंकि डायलिसिस भी बहुत ही ज़्यादा रिस्की प्रोसेस होता है। ये थेरेपी मैं आपको बताने लग रहा हूँ, मेरे ऊपर विश्वास कीजिएगा, ये थेरेपी आपको थोड़े बहुत टाइम तक डायलिसिस से बचा करके रख सकती है। आयुर्वेदिक TREATMENT से भी आप तो लंबे समय तक जड़ी बूटियों की सहायता से डायलिसिस से बचे रह सकते हो, लेकिन उस प्रकार के आयुर्वेदिक TREATMENT का वो साइड इफेक्ट नहीं होता जो इस थेरेपी का साइड इफेक्ट है। ये मैंने देखा है, अपने एक्सपीरियंस में देखा है, पेशेंट के साथ में देखा है, जो देखने को मिला वही मैं आपको बता रहा हूँ। मैं केवल कोई लड़ाई या बहसबाजी आर्ग्यूमेंट नहीं कर रहा, मैं बस आपको सतर्क कर रहा हूँ कि इन बातों का ध्यान रखो। अगर आपके साथ इस प्रकार का कुछ होता है तो समय रहते इसको बंद कर दो ताकि आपकी जान बच जाए। तो मान लीजिए अगर आपको मेरे द्वारा बताई गई इस प्रकार की दिक्कतें आती हैं, तुरंत इसको बंद करके अपने हेल्थ को इम्प्रूव करने के ऊपर वर्क कीजिएगा, आपकी हेल्थ इंप्रूव होती है। तो जैसे ही आपकी हेल्थ इंप्रूव होगी आपको ओवरऑल बेटरमेंट फील होगी। और सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आप इस कंडीशन में भी GRAD थैरेपी को चालू रखते हो और आपकी इमरजेंसी सिम्टम्स बढ़ जाते हैं और आपको डायलिसिस पे जाना पड़ जाता है, तो आपको इतना ज़्यादा कष्ट भोगना पड़ेगा, क्योंकि डायलिसिस बहुत बड़ा पेनफुल प्रोसेस होता है। और क्योंकि आपने गर्म पानी में बैठ करके अपने बॉडी के ऑर्गन्स को कमज़ोर कर दिया है, मसल्स को कमज़ोर कर दिया है, नसों को कमज़ोर कर दिया है, तो वो प्रक्रिया आपको बहुत असहनीय कष्ट देने वाली है। बस इस पर वजह से मैं कह रहा हूँ कि जो बातें मैं बता रहा हूँ, अगर आप स्टेज फोर फाइव के पेशेंट हो तो इन बातों का ध्यान रखें और अगर आपको इस प्रकार की दिक्कत आए तो इसको बंद कर दें। अब बात करते हैं डायलिसिस पेशेंट के बारे में। डायलिसिस पेशेंट के लिए भी जो मैंने स्टेज फोर फाइव और वन टू थ्री पेशेंट के लिए बातें बताई हैं, बस उन्हीं बातों का ध्यान रखना है। आप इस थेरेपी को अपनाने लग रहे हो, पहली बात तो मैं रिकमेंड ही नहीं करता, फिर भी अगर आप इस थेरेपी को अपनाने लग रहे हो अपने डायलिसिस को बंद करने के लिए, तो अपनी अपनी ओवरऑल हेल्थ के ऊपर ध्यान रखिएगा। ओवरऑल हेल्थ अगर आपकी बनी रहती है तो आप इसको कीजिएगा, ओवरऑल हेल्थ अगर आपकी डिक्लाइन होती जाती है तो इसको बंद कर दीजिएगा।
डायलिसिस कई तरीक़ों से, प्राकृतिक तरीक़ों से भी बंद किया जा सकता है, जैसे अकेशिया फाइबर हो गया, काव यूरिन हो गया और आयुर्वेदिक जड़ी बूटियाँ हो गई। ये चीज़ों के ऊपर मैंने बड़ी रिसर्च करी है, इनकी सहायता से भी धीरे धीरे करके डायलिसिस को टेपर डाउन करके बंद किया जा सकता है। मैं ये नहीं कहूँगा सभी का हो जाएगा, लेकिन हाँ बहुत अच्छे रिजल्ट देखे गए हैं काफ़ी पेशेंट में। तो मैं तो ये रिकमेंड करूँगा कि इस प्रकार का सेफ TREATMENT अपनाया जाए और इसी प्रकार से डायलिसिस को बंद किया जाए, ताकि आपकी हेल्थ भी बनी रहे और आपको किसी प्रकार का साइड इफेक्ट भी देखने को ना मिले। लेकिन इस बात का खास करके विशेष करके ध्यान रखिएगा, आपको ओवरऑल हेल्थ अपनी देखनी है कि उसमें डिक्लाइन नहीं होना चाहिए। डायलिसिस पेशेंट के लिए ओवरऑल प्रोटीन का कंजप्शन बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि डायलिसिस प्रोसेस के दौरान शरीर से बड़ी मात्रा में प्रोटीन का लीच आउट होता है, जिसकी वजह से मसल्स और बोन्स कमज़ोर होने लग जाती हैं। तो आपको अपनी डाइट के अंदर प्रोटीन ज़रूर रखना चाहिए ताकि शारीरिक कमज़ोरी ना आए। अगर आप इस बात का ध्यान रखोगे, ओवरऑल हेल्थ का ध्यान रखोगे, तो समय रहते सही डिसीजन लेकर के आप अपनी हेल्थ को इम्प्रूव कर पाओगे और अपनी लाइफ एक्सपेक्टेंसी को बढ़ा पाओगे। अब आखिर में मैं कुछ ज़रूरी बातें बताना चाहता हूँ। मेरे पास ना काफ़ी पेशेंट अपने क्वेरीज पूछते हैं। मैंने ये बात बोली थी कि भाई मैं जितने भी बंदे मेरे पास कॉल करेंगे, मैसेजेस करेंगे, उनको फ्री में जवाब दूंगा। लेकिन आप यकीन नहीं करोगे, क्योंकि मैं भी कोई फ्री बंदा तो हूँ नहीं, अपना काम करने लग रहा हूँ, वीडियो मेकिंग होते हैं, क्लाइंट हैंडलिंग होती है, पेशेंट देखने होते हैं, तो जैसा मेरे पास समय मिलता है उस समय के अनुसार मैं लोगों को व्हाट्सएप पर मैसेज करके रिप्लाई करता हूँ, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। लेकिन जो मेरे TREATMENT चल देता हूँ मैं, जो मेरी ऑब्जर्वेशन में TREATMENT चलता है वो पेड रहता है, लेकिन जनरल किसी की क्वेरीज आती हैं तो उनका रिप्लाई मैं फ्री ऑफ कॉस्ट करता हूँ। लेकिन मैं हैरान हो गया, बंदे इतनी गंदी गंदी गाली गलौज करते हैं, मतलब इस प्रकार की बातें करते हैं कि भाई एक तो बंदा तुम्हारे क्वेश्चन का फ्री में रिप्लाई करने लग रहा है, ऊपर से बाय चांस तुमसे थोड़ा उससे थोड़ा डिले हो गया भाई अपने काम की वजह से, फैमिली की वजह से या फिर मीटिंग की वजह से, किसी भी कारणवश अगर उससे थोड़ा डिले हो गया तो तुम गाली गलौज करने लग रहे हो कि भाई मतलब गंदी गंदी गालियाँ दे करके तू टाइम नहीं दे रहा है, तू रिप्लाई नहीं कर रहा, तू झूठ बोल रहा है, ये वो, इस प्रकार की बातें करते हैं। मतलब ये कोई अच्छी बात है क्या कि कोई बंदा आपको जेन्युइन सजेशन देने लग रहा है, जेन्युइन आपको सारी इन्फॉर्मेशन देने लग रहा है, फ्री में आपसे बात करने लग रहा है, फ्री में आपके क्वेश्चन का रिप्लाई करने लग रहा है, लेकिन आप ऐसे ही बंदा अगर थोड़ा सा टाइम ले लेता है तो आप उसके साथ में गाली गलौज करो। तो इन चीज़ों की वजह से मैंने एक डिसीज़न लिया है कि अब के बाद में मैं किसी से भी फ्री में बात नहीं करूँगा। आपके बाद में अपॉइंटमेंट प्रोसेस चलेगा, आप व्हाट्सएप पर अपनी रिपोर्ट भेजिए, रिपोर्ट के साथ में आप हमें अपने सिम्टम्स कंडीशन बताइए और साथ में एक मिनिमम चार्जेस रखे जाएंगे। जैसे कि अगर कोई ज़्यादा गरीब है तो उसके लिए हम रखेंगे 300 के करीब चार्जेस, कोई अगर मान लो स्टेबल है, मिडिल क्लास या अपर क्लास के बिलोंग करता है तो उसके लिए रखे जाएंगे 500 अपॉइंटमेंट चार्जेस। तो ये मिनिमम चार्जेस रखे जाएंगे। पेशेंट को पेमेंट करनी होगी, पेमेंट करने के बाद मैं उसको टाइम बताऊंगा कि भाई आपको इस टाइम आप भरोसा रख सकते हो, जो मैं टाइम बताऊंगा उसमें 5 मिनट ऊपर नीचे होगा, लेकिन उसी टाइम मैं आपको कॉल करूंगा जिस टाइम की उनको अपॉइंटमेंट दी जाएगी। कॉल करके वे जितने भी क्वेश्चन पूछेंगे अपनी बीमारी के रिगार्डिंग में, अपनी कंडीशन के रिगार्डिंग में, अपनी Reports के रिगार्डिंग में, मैं उन सभी सवालों का जवाब दूंगा।
और जनरल थोड़ी बहुत चीज़ें होंगी जो मैं उनको समझा सकता हूँ, जो उनकी सहायता करने वाली हैं, वे जनरल चीज़ें मैं उस अपॉइंटमेंट के दौरान उनको बता दूंगा। यानी कि अपॉइंटमेंट में क्या रहने वाला है, उनके डिस्कशन रहने वाला है, उनकी प्रॉब्लम सॉल्विंग रहने वाली है, उनकी रिपोर्ट की स्टडी करके उसको डिटेल में एक्सप्लेन करना वो रहने वाला है, और एक जनरल बेसिक मतलब ट्रीटमेंट का सजेशन कि आपको यहाँ तक इस तरफ जाना चाहिए, ये ये चीज़ें अपनानी चाहिए ताकि आपके हेल्थ में इंप्रूवमेंट हो जाए। लेकिन जो डाइट प्लान होता है, जो ट्रीटमेंट होता है ऑफिशियल ट्रीटमेंट, वो उसमें नहीं रहने वाला। यह अपॉइंटमेंट जो होगी केवल जनरल बातचीत करने के लिए और पेशेंट की प्रॉब्लम का जनरल सॉल्यूशन बताने के लिए होगी कि भाई उसको किस प्रकार की चीज़ों को अपनाना चाहिए ताकि उनके हेल्थ में बेटरमेंट हो सके। तो ये प्रक्रिया चलने वाली है। फ्री में अगर मान लीजिए कोई बहुत ज़्यादा गरीब इंसान है तो मैं उसको फ्री में भी सजेशन दूंगा, लेकिन क्योंकि लोग ज़रूरत से ज़्यादा बदतमीजी करने लग गए हैं तो ये भी ज़रूरी हो गया, क्योंकि मेरा समय कीमती है। मैं इतना भी फ्री नहीं बैठा कि कोई ऐसा बंदा जो मेरे साथ गाली गलौज करने लग रहा है या मेरे साथ मिसबिहेव करने लग रहा है उसी बंदे को मैं सारी चीज़ें फ्री में बताता चलूँ। तो मेरे समय की भी कीमत है, इसीलिए मैंने ये प्रक्रिया चालू करी है। इस बारे में आप अपनी राय रख सकते हो, अगर कोई बात अच्छी लगी है तो वो भी बताइएगा, कोई बात अगर गलत लगी है तो वो भी मेरे को सजेशन दीजिएगा। मैं कमेंट बॉक्स में आप अपना सजेशन दे सकते हो, मैं उसको स्टडी करूँगा और जो भी इम्प्रूवमेंट करनी होगी मैं उसको इम्प्रूवमेंट करूँगा। ठीक है, इस वीडियो को आखिर तक देखने के लिए धन्यवाद। आपके कोई और सवाल रह गए हो तो मेरे को नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ लीजिएगा। Thank you very much, have a nice day. ओम नमः शिवाय।